दोस्तों गुड मॉर्निंग, नमस्कार, स्वागत करते हैं आप सभी का। दोस्तों उम्मीद है अच्छे से होंगे, बढ़िया से होंगे, प्रॉफिट बुक करे होंगे, चाहे छोटी हो चाहे बड़ी हो। एंड रिसेंटली काफ़ी सारे कॉइन्स में हमने अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग करी है एंड धीरे धीरे हमारा पोर्टफोलियो I think so कि मे भी हमारा पोर्टफोलियो में अच्छी खासी पोजीशन आ गई है, एक ग्रीन जोन पे आ गया होगा। एक अच्छी खासी जो पोर्टफोलियो हमारी थी उसमें सभी के सभी टोकन में थोड़ी बहुत अच्छी खासी पोजीशन बन गई होगी। आज के वीडियो में दोस्तों बात करने वाले हैं करंट मार्केट की सिचुएशन कंडीशन क्या बन रहा है, यानी कि दोस्तों क्या अभी मार्केट यहाँ अगर हम बात करेंगे, देखिए 2024 जा रहे हैं, मार्केट एक गिर सकता है, उसके ऊपर बात करेंगे। इसी के साथ बात करने वाले हैं Shiba Inu दवा के पंप आएगी क्या, बात करेंगे यहाँ पर Shiba Inu की क्या कुछ चल रही है, क्या लग रहा है Shiba Inu के, बात करेंगे दोस्तों डॉज कॉइन की एंड इसी के साथ और दो तीन टोकन है, LIDO बात करेंगे सर्टिफाई FILE कॉइन, इसके साथ और भी कुछ बात करेंगे, लाइक यहाँ पर डिटेल में बात करेंगे तीन टोकन जिसके ऊपर मैं कुछ बताने वाला हूँ। अगर चल गया तो भाई दबा के यहाँ पर मिलने वाला है रिटर्न। अगर मैं बात करूँ काफी बड़ी तगड़ी रिटर्न मिल सकती है, क्या है उसके ऊपर भी बात करेंगे। बट दोस्तों यहाँ पर नए नए टोकन अभी काफी सारे लॉन्च हो रहे हैं, काफी सारे आईडीओ लॉन्च पैड आ रहा है एंड मैं कुछ यहाँ पर ट्राई कर रहा हूँ आईडीओ पे पार्टिसिपेट करने की, कुछ कुछ आईडीओस जिसमें कि मतलब इजीली आपको एलोकेशन मिले, टोकन की एलोकेशन आपको बहुत ही मतलब इजीली मिल जाए कि छोटी अमाउंट लगा के भी आपको अच्छी खासी एलोकेशन मिले और आप प्रॉफिट बुकिंग करो। तो उसी के ऊपर काम चल रहा है। बहुत जल्द I think so एक आध वीडियो में यहाँ पर आईडीओ के ऊपर लेके आऊंगा कि आप कैसे मतलब लिस्टिंग से पहले टोकन बाय करके उसको अच्छी खासी प्रॉफिट ले सकते हो। बट करंट टाइम में जो मार्केट का कंडीशन है, सिचुएशन है, उसकी अगर मैं बात करूं लाइक बीटीसी, क्या बीटीसी अभी गिरने वाला है? अब देखिए मैं तो बहुत ही छोटा यूट्यूबर हूँ, नाम भी मेरा बहुत ही छोटा है एंड यहाँ पर बात करूंगा रीच भी मेरी बहुत ही छोटी है, दो ढाई हजार, एक हजार, डेढ़ हजार व्यूज आते हैं। बट जो भी हो हमारे कम्युनिटी में काफी प्यार मोहब्बत है आपसे, हमसे, मतलब हम लोगों में। तो भाई यहाँ पर ये चीजें हैं कि मैं नहीं चाहता कि आपकी फंड अनसेफ हो जाए, ठीक है। आपका फंड को थोड़ी सी अच्छे से मैनेज कीजिए, क्योंकि देखिए मार्केट एक पूरी अनसर्टेनिटी के तरफ अभी बढ़ रहा है। मतलब नो डाउट यहाँ पर पॉजिटिविटी हमें देख रही मिल रही है। लाइक यहाँ पर बात करेंगे जैसे कि देख सकते हो आ, मतलब माइक्रो स्ट्रेटेजी भी यहाँ पर कह रहा है कि भाई कॉइन्स कह रहा है तो छोड़िए, कॉइन्स बाइंग पे बाइंग कर रहा है, बीटीसी बाय बाय कर रहा है। अभी उसके पास लगभग आठ बिलियन डॉलर का भाई बीटीसी हो चुका है। तो इतना है कि अभी एक अनप्रेडिक्टेबल मूवमेंट पे है मार्केट की, यहाँ से ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, क्योंकि स्टिल हम लोग जो करेक्शन की वेट कर रहे थे या फिर जो बात कर रहे थे कि एक डीप देखने मिलेगा, वो सब चीजें नहीं हो रही। अब यहाँ पर रिवर्स तरीके से सोचेंगे, आ, मतलब खोपड़ी को थोड़ा घुमा के सोचेंगे तो ये वाली बात सोचनी होगी कि हर बार जब मार्केट गिरता है करेक्शन लेता है, उठता है, फिर करेक्शन लेता है, फिर चलता है, तो इस बार भी अगर सेम हो गया तो भाई, तो भाई जो रिटेल इन्वेस्टर है वो पैसा बना जाएंगे। तो भाई मार्केट में कुछ सीन बन रहा है तो उसके लिए थोड़ी सी मतलब जो पोर्टफोलियो है भाई उसको रखिए एंड थोड़ी सी यहाँ पर पोर्टफोलियो को संभाल के रखिए कि क्या आने वाले दिनों पे देखने मिल सकता है। तो भाई सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं कुछ प्रॉफिट्स की। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर अगर हम आते हैं तो ऑप्टिमिज्म भाई अभी चार डॉलर के ऊपर चला गया है, पिछले अगर हम बात करेंगे सात दिन में अस्सी परसेंट पंप के साथ है, ठीक है। एंड नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पर लाइक जैसे कि मैं बात कर रहा था आर्बिट्रियम भाई डेढ़ डॉलर के आसपास चला गया है, पिछले सात दिन में तैंतीस परसेंट पंप के साथ है। एंड Matic की बात करेंगे तो भाई जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर Matic की पोजीशन आप देखेंगे तो पिछले सात दिन में तैंतीस परसेंट पंप के साथ है, एक डॉलर के ऊपर है। इस वाली वीडियो पे हमने डिस्कशन किया था कि कैसे किस तरीके से अभी लेयर टू के जो टोकन है ये बूम कर सकते हैं। उस वाली वीडियो को आपने नहीं देखा तो जाके चेकआउट कीजिए। देख सकते हो करंट टाइम में अगर मैं आपको कुछ दिखा दूं, लाइक यहाँ पर आप आओगे डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज पे आते हो तो बहुत सारे लोग दोस्तों एक्सचेंज टोकन को यूज नहीं करते, एक्सचेंज टोकन को मतलब एक्सचेंज पे टोकन बाय करना पसंद नहीं करते क्योंकि उसमें आ, कहीं ना कहीं टीडीएस टैक्स ये वो लगता है, ठीक है। एंड कुछ लोग यहाँ पर आ, सिर्फ और सिर्फ बाय एंड स्टोर करते हैं टोकन को, लाइक यूनिस्वैप, मतलब यूनिस्वैप पे बाय करते हैं पैनकेक या फिर मेटामास्क को स्टोर करते हैं, उसी तरीके से आ, जैसे कि देख सकते हो ट्रस्ट वॉलेट पे बाय करते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे पैनकेक स्वैप, बात करेंगे यूनिस्वैप, डीआईडीएक्स, वर्टेक्स प्रोटोकॉल, ऐसे कुछ टोकन है जिनकी अगर हम बात करेंगे करंट टाइम में यूज केस नहीं है। टोकन का प्राइस अगर आप देखोगे करंट टाइम में पैनकेक स्वैप की अगर मैं बात करूं तो पैनकेक स्वैप अपना ऑल टाइम हाई लगभग 45 डॉलर के आसपास गया था, यूनिस्वैप लगभग 45 डॉलर के आसपास गया था। एंड यहाँ पर मैं आप बात करूं ये वर्टेक्स प्रोटोकॉल जो रिसेंटली लॉन्च हुआ है, अगर आप देखेंगे, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हो अब भी लॉन्च हुआ है। तो यहाँ पर आपको अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। एंड क्या अपॉर्चुनिटी मिल सकती है तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, like pancake swap and Uniswap की यूज केस तो हमें पता है कि इसकी बहुत लोग इसको यूज करते हैं टोकन को बाय करने के लिए। अब यहाँ पर देखिए पैनकेक स्वैप का कोई पर्सनल यूज केस नहीं है, यानी कि पैनकेक स्वैप टोकन हम यहाँ पर बीएनबी देके पैनकेक स्वैप टोकन मतलब बीएनबी से पैनकेक स्वैप टोकन बाय करते हैं, या फिर वहां पर मेन जो यूज केस आता है वो आ जाता है दोस्तों हमारा बीएनबी का। एंड जो दूसरी यहाँ पर बात करेंगे यूनिस्वैप की, तो यहाँ पर जो मेन यूज केस आ जाता है वो इथेरियम का। तो भाई यूनिस्वैप टोकन या फिर पैनकेक स्वैप टोकन के हमारे पास जो है उसमें यूज केस नहीं है, लेकिन अब यहाँ पर ये चीजें सोचो कि आने वाले फ्यूचर पे अगर ये जो डिसेंट्रल एक्सचेंज यूनिस्वैप हो, वो वर्टेक्स प्रोटोकॉल हो या फिर आप पैनकेक स्वैप हो, ये अगर अपने ओन टोकन से स्वैप करवाने लगे, लाइक इथेरियम को छोड़ के अगर उसमें सिर्फ और सिर्फ यूनिस्वैप टोकन को यूज करने लगे, या फिर पैनकेक स्वैप छोड़ के पैनकेक मतलब बीएनबी छोड़ के पैनकेक स्वैप टोकन को यूज करने लगे, तो इनका प्राइस क्या लेवल का बढ़ सकता है आप समझो, जैसे कि आईडीओ लॉन्च पैड पे होता है। एंड इसी तरीके से ये जो वोर्टेक्स प्रोटोकॉल है इसकी लॉन्चिंग मैंने बताई कि अभी देख सकते हो नंबर पोजीशन तीन पे है एंड इसकी प्राइसिंग काफी लो है। तो भाई यहां से अगर आप चाहो तो चांस ले सकते हो, but make sure your research conduct कर लेना, ठीक है। अब जैसे कि मैं बात कर रहा था कि Shiba Inu डॉज कॉइन ऑन क्या क्या कुछ यहाँ पर अपडेट्स है, तो उसके ऊपर बात कर लेते हैं। लाइक सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर Shiba Inu की बात कर लेते हैं। Shiba Inu को लेके काफी टेंशन भर चुकी है माहौल, मतलब मार्केट का क्रिटिकल हो चुका है Shiba Inu को लेके। काफी सारे लोग यही सोच रहे हैं कि भाई कब कब कब, एंड फाइनली हम बहुत दिन दूर नहीं है, लगभग तीन महीना दस बीस दिन दूर ही है, एक सौ नौ दिन दूर है हाल्विंग से। एंड Shiba Inu पे अगर हम देखेंगे पिछले सात दिनों की या फिर एक महीने की ग्राफ लेता हूं तो Shiba Inu थोड़ी बहुत अप ट्रेंड फॉलो कर रहा है, बट स्टिल ये दस ग्यारह को लेवल को क्रॉस करके ऊपर नहीं जा रहा पाया, एक बुलिश मोमेंट नहीं आ पा रहा है। बट बहुत ही जल्द देखिए Shiba Inu ऐसा नहीं है कि खत्म हो गया कि Shiba Inu की ऐसी नहीं कि कुछ नहीं होने वाला। डेफिनेटली यहाँ पर आप आपकी पेशेंस लेवल को अभी टेस्ट हो रहा है कि मतलब Shiba Inu से आप कितना पेशेंस रख सकते हो। मुझे लग रहा है कि Shiba Inu अच्छा करेगा एंड डेफिनेटली करेगा। एक महीने में तीस परसेंट पंप है, कोई मतलब ज्यादा पंप नहीं है भाई। दिन दिन में यहाँ पर टेन टेन एक्स की रिटर्न मिल रही है टोकन में, किसी में फाइव, किसी में टेन, किसी में फिफ्टी परसेंट, सौ परसेंट तक, किसी में पाँच सौ, छह सौ परसेंट तक की पंप आ रही है। बट स्टिल अगर हम बात करेंगे Shiba Inu की तो अंडर वैल्यूड है। तो भाई Shiba Inu पे बहुत जल्द हमें रैली देखने मिलेगी। लाइक इसी के साथ देखेंगे जैसे डॉज कॉइन की, तो डॉज कॉइन की भी हालत वही है भाई। डॉज कॉइन अभी करंट टाइम में जो प्राइस पे चल रहा है, आपके पास अगर डॉज कॉइन की होल्डिंग्स है तो आप, आप बिना झिझक आप टेंशन मत लो, ये चीजें नहीं होने वाली कि ये डॉज कॉइन भाई देखिए अब यहाँ पर सिनेरियो क्या बन रहा है, मार्केट अभी पैंतालीस हजार, चौवालीस हजार, थर्टी फोर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास जो भी है मार्केट है। अब यहाँ से मार्केट अगर तैंतीस हजार चला जाता है, मान के चलो यहाँ से अगर फोर्टी, थर्टी फाइव थाउजेंड या फिर फोर्टी थाउजेंड तक, थर्टी एट थाउजेंड तक चला जाता है, तो भाई बीटीसी में कितना बड़ा डंप आएगा। इसी के साथ अगर आप देखोगे जो ऑल्ट कॉइन अभी आ, मतलब फिफ्टी, फोर्टी, थर्टी, ये जो परसेंटेज बढ़ रही है, ये डेफिनेटली आपको उस लेवल का नेगेटिव होता हुआ दिखेगा। तो भाई मार्केट में आपको दोनों तरीके से चलना है कि आपको पॉजिटिव के साथ भी चलना है, नेगेटिव के साथ भी चलना है। तो बाइंग उतना बनाइए जितने कि आप मतलब कैपेसिटी होल्ड कर पाओ। एंड मतलब अभी मार्केट एक ऊपर फेस पे, तो करंट टाइम में जो ऊपर वाले टोकन है जिसकी प्राइस ज्यादा बढ़ गई है, उसमें इन्वेस्टमेंट बनाने से बेटर है कि उनसे हम एग्जिट कर ले, वहां से प्रॉफिट बुकिंग करें, कुछ लो बेस पे जो कॉइन है उस पे कुछ एंट्री बना दे, ताकि ये जब बढ़ेंगे तब हमको अच्छी खासी प्रॉफिट मिले। एंड पूरी की पूरी पोर्टफोलियो खाली नहीं करनी है, पूरी कुछ कॉइन्स हमें होल्डिंग्स रखने हैं जो कि इन फ्यूचर के लिए हमें काम आएगा। लाइक जैसे कि बात कर रहा था ARB या फिर ऑप्टिमिज्म या फिर बात करेंगे यहाँ पर Matic, तो इन पे भाई फ्यूचर है, अच्छी खासी फ्यूचर है जो कि आने वाले देखने मतलब आने वाले टाइम पे मिलेगा। एंड जैसे कि अगर आप चाहो तो अभी सोल पे प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो, बीस बाईस डॉलर से आठ डॉलर से लेके एक सौ बीस, एक सौ दस डॉलर तक ये आ गया है, तो डेफिनेटली यहाँ से आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो। फिर थोड़ी डीप में जब जाएगी मार्केट, अगर करेक्शन लेता है तो मे बी यहाँ पर सोल हमें फिर से एक बार सत्तर अस्सी डॉलर पे देखने को मिल सकता है, तब आप ग्राफ कर लेना। तो इस तरीके से स्ट्रैटेजी बनाओगे तो डेफिनेटली एक अच्छी खासी मतलब कमाई भी कर पाओगे। बट जैसे कि बात कर रहा था डॉज कॉइन में भी अच्छी खासी डॉज कॉइन डेफिनेटली इस बार के bullrun पे वन डॉलर हिट कर सकता है भाई, लग तो रहा है चालीस पचास रुपए, सत्तर अस्सी रुपए ये जा सकता है। नेक्स्ट जो टोकन है दोस्तों, अगर हम बात करेंगे, ये काफी अंडर वैल्यूड है अभी, LIDO डाओ, जिसके ऊपर अभी कोई बात नहीं कर रहा है। दो पॉइंट लगभग दो डॉलर के आसपास ऑल टाइम ले लेते हैं तो भाई उसी के आसपास घूम रहा है, ठीक है। एंड जो नेक्स्ट टोकन है यहाँ पर इस लिस्ट पे हमारे पास जो दिखने मिल रहा है लाइक सेटिसाई, सेटी एस आई, ठीक है। इस टोकन की हम बात करेंगे तो ये भी अगर आप देखोगे ऑलमोस्ट लोअर जोन पे ही है।
एंड जो नेक्स्ट टोकन है दोस्तों इस लिस्ट में हमारे पास FILECOIN लगभग छह डॉलर के आसपास है। एंड मैं अपनी यहाँ पर आ, दिखा दूँ तो एक महीने में अच्छी खासी बुल आप देखोगे अप ट्रेंड फॉलो कर रहा है। एंड then एक सालों की देखोगे तो ये भी नीचे है। एंड ऑल टाइम की ग्राफ देखते हैं तो ये भाई काफी नीचे एक सौ सत्तर अस्सी डॉलर पे ट्रेड कर रहा था, अभी पाँच पाँच डॉलर पे है। तो भाई इस सब कॉइन पे नजर रखना एंड मौका मिले तो डेफिनेटली बाय करना एंड लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए रख सकते हो, डेफिनेटली काम की चीजें हैं। देखिए भाई नो वन कैन नोज कि आने वाले दिनों पे क्या देखने मिल सकता है। बिटकॉइन भाई एक करोड़ चला जाए, बिटकॉइन भाई दस लाख चला जाए, बिटकॉइन भाई एक लाख डॉलर चला जाए, किसको क्या पता क्या होगा। क्योंकि बिटकॉइन आज से दस साल पहले बिटकॉइन का भाव क्या था, पांच साल पहले भाव क्या था, एक साल पहले भाव क्या था, दो साल पहले, चार साल पहले भाव क्या था, अभी भाव क्या है, बिटकॉइन का प्राइस क्या है। तो सबकी चीज को देखोगे तो CRYPTO में nothing is impossible except market cap. Market cap को आपको ध्यान में रखना है कि भाई कौन से टोकन के कितना दम है, कितना मार्केट कैप ये गेन कर सकता है। यहाँ पर लाखों ट्रिलियंस वाले टोकन भाई लाखों ट्रिलियंस डॉलर का मार्केट कैप गेन नहीं कर सकते, इसको थोड़ा ध्यान में रखना। बट जो मिनिमलिस्टिक कॉइन्स है वो डेफिनेटली अच्छी खासी करेंगे जो स्ट्रॉन्ग पोजीशन बना के बैठे हैं। एंड काफी सारे लोग आपको स्ट्रॉन्ग टोकन के बारे में ही बात करेंगे, बट हम चाहते हैं कि आप अच्छी खासी तगड़ी प्रॉफिट भी बुकिंग करो एंड समय टू समय प्रॉफिट बुकिंग करते रहना, ताकि भाई आपको जो आ, मतलब यहाँ पर नुकसान कम से कम होने की चांसेस हो, जो कि मैं यहाँ पर करता हूँ। भाई मेरा सीड मनी निकालता हूँ, देन पड़े रहने दो, बना गया तो बनाएगा, अदरवाइज जाएगा तो जाएगा, क्या जाता है अपना। तो भाई आज के वीडियो को यहीं पे क्लोज करते हैं, बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, नमस्कार।